हाँ जी तो टेस्सीरीज के बात करेंगे ए ए एपीजीटी टेस्सीरीज तो देखो डो चीजे हैं अपने यहाँ पर समझेंगे कि ख़िए था कि अपने को क्या कि इसमें अगर बात करें कि दो फेज ने तो इसमें दो प्रकार की चीज़े अपन रखेंगे तो फेज बन के अपना अंदर अपने इंक्लूड कर रहे हैं कि जो major subjects हैं, major subjects का मतलब क्या हो गया? अपनी चरक हो गई, ठीक है, सुसुरूत हो गया, रस वेसस जे हो गया, इसके लाव और अपन काश्यप सहीता हो गयी, डीजी हो गयी, भाव पर कास भी सी में अपने इंक्लूड करें, तो इस परकार के कुछ मोटे subject हैं, अस्टां हो गय जो इसके अंदर लिए जाएंगी, यह वो subject हैं, जो अपना major portion का जो है, वो cover करते हैं, लगभग जो इसका portion आप देखोगे, तो लगभग लगभग 75% जो है, इसी में से क्यों चनाते हैं, और जो आपन किस में इंक्लूड कर रहे हैं, फेज 1 में इंक्लूड कर रहे हैं, हन चलेंगे, और इसके अंदर जो अपने दो महिने तक जो है, वो कितने टेस्ट होंगे, बीस टेस्ट अपन करवा रहे हैं, और जो बीस टेस्ट हैं, उसमें से मतलब दो महिने के 20 होए, तो एक महिने के लगभग कितने हो गए, दस टेस्ट महिने के हो गए, अभी अपन बात करेंगे उस 10 test में भी कितना portion आ रहा है तो कहने का मतलब यह है कि अगर आप phase one के पूरे के पूरे test attempt करते हुँ तो उससे आपको यह पता लगेगा कि जरक में सुसरूत में कितने क्योशन आते हैं कैसा मामला है हना किस परकार से क्योशन पूछे आते हैं ठेक है इसके बाद में आता फेज सेकिंड अब भई फेज सेकिंड में क्या करेंगे तो जैसे अपन फेज फेस्ट में आये फेज फेस्ट में अपने क्या किया जैसे अपने फेस फेस्ट में आए तो फेस फेस्ट में अपने कहा है कि अपने चरक, सुसूरूत, रजशास्ट, कासेब, डीजी ये जो major subject है, अस्टांग हो गया, ये जो major है इनके अपने क्योशन किये और इनको अपने देखा अपने क्या करेंगे, कुछ ऐसे subject भी है, जो की बच गए है, जैसे कि अपने का भी Sanskrit हो गया, एक दो क्योशन आई जाते हैं Sanskrit के, ठीक है, इसके अलाव अपन कहें भी एक सबसे बड़ी बाद मोडन पोर्शन हो जाता है, जिसमें से लगबग 15 क्योशन आते हैं, 14-15 क्योशन आ ठीक, और भी छोट-छोटी हो जाते हैं, एक दो हारित के आते हैं, इस परकार से, घेरन सहिता का एक दो क्योशन आता है, और आयर्वेद का इतिया आता है, परदार्स विग्यान आता है, तो इस परकार से अपन कहें कि, दो दो तेन-तीन क्योशन जो हो बाकी इधर से भी आ कर वाएंगे जो फेज का आखाली टेज्ट अपना रहेगा बश्वatt हू न रहेगा ठीक है और पहला टेश्ट जो दे चुके हूँ आथ है आपरेल शूरू की यह गराल रहा तो का कि भी full syllabus, full syllabus में तो ये सारे के सारे बे आएंगे और साथ में जो माइनर सब्जेक्ट, अब माइनर सब्जेक्ट के लिए अलग से टेस्ट कराने की ज़रू थोड़ी है, अब संस्क्रिट है उसके दो के उसनी में फसा दिये, अना तो हो जाएगा, अना ये इसी परकार स कर लेते हैं फेज one का जो टाइम टेबल रहा, वो अपना किस परकार से अपन ने स्थीडू किया है ठीक है तो सबसे पहले बात करते हैं फेजWowun की इसमें देखेगा, तो बने का इसके अंदर 20 टेस्ट है, आना बीशेस्ट हो गए, तो ये पहले 10 हो जाएंगे और दूसरे ताकि आपने क्या हो जाए वह एक वन मंथ का टाइम इसमें रहेगा और वन मंथ का टाइम इसमें रहेगा अब देखो यह आठ तारीफ को पहला टेस्ट काफी लोग दे चुके हैं इसको जिसमें अपने कैसी डिवाइड किया है चरक वन टू टेन यह पीडियव आपको मिल ज को आपने टेशड दिया तो दस और घ्यारा को मतब दस का आपको सुद्र शुर्ष समय और अग problème कि बात करें तो तो भी बीच में अपन इतना समय दे रहे हैं, अपन रोज टेस सीरीज नहीं गरवा, रोज एकजाम नहीं ले रहे हैं, उससे क्या होता है एक परकार की वो थोड़ा दबाव भी आता है, और रिविजन करने का समय नहीं मिलता है, इसमें ये है कि अगर आपने नहीं भी है, तो दो दिन में आप इसमें 10 चेप्टर अपन देते हैं, 10 चेप्टर में कहो कि साफ कुछ चेप्टर बड़े हैं, तो उसमें क्या होता है, लगभग जो है, वह एक मिस्रण हो जाएगा थोटे बड़े चेप्टर का, साथ में अपन डी जी भी करवा रहे हैं, अब यहा क्वाद गेने का पार्ट थोड़ा से ज़ाधा है इसलिए को दोड़ा साथ जदा कर दिया तो जैसे में ऑपका च्रक कमप्लीट हो आपका डीजी गंपलीट हो चाएगा आपका कासिया अप्रीट और कंपलीट हो गया थिक है अभी बात कि इनकी कितने कितने उसन आते हिसी प्रकार से अगले महbing की बात करें मतलब देखो आप इसका आखरी टेस्ट hertz वह मैर मतलब यह एक महuclear मतलब आप मैना लगभग यह ओर हो गया, तो इसमें अपने सूसरूत कर लिया, इसके साथ में और भी सोट सब्जेक्ट, जैसे कि अपने का रशास्त्र अपना है, वो यहाँ पर एड़ कर देंगे, अभी यहाँ पर डाला नहीं है, क्योंकि अभी वो सिडूल हुए नहीं है, तो वो तो देखू अभी तक का, इसके अंदर क्योंस का जो सिडूल हुए वो क्या रहेगा, जैसे कि मानलो, कोई एक टेस्ट प्रिपेर किया जा रहे है, और उस टेस्ट में आपन कोई भी क्योस्ट दे रहे है, ठीक है, कैसे मानली जीगा, टोटल हाँ, अच्छा, अच्छा, अन उसमें देखो एक तो आज तक जितने भी पीछे की पेपर से जो नए वाल ज्यादा पुराने नहीं जाएंगे अपन जैसे 2018 आपको डालके देंगे ठीक है उसते क्या होगा यह आईडिया हो जाएगा पहला तो कि क्योशन आते कितने हैं कि चैप्टर एक से लेके दस्त के बीच में एक ग्रूप बन गया ना अगर आप सुत्रिस्थान पढ़ने बैठे हो तो मान लीजेगा आपने यह महसूस किया टेश्ट दिये उनसे आपको यह पता चल गया कि चरक के एक से लेके दस्तक के बीच में से तीन ही क्योशन आए हैं कि तीन आते कभी चयार आते हैं लेकिन आपने देखाई 11 से 20 से लेके थोटे ज्यादा आरे हैं पांच आरे हैं छा रहे हैं तो आपको पता पता लगेगा कि कौन सा पार्ट जो है पर्टिकुलर चरक सुत्रिस्थान तो है इंपोर्टेंट उसमें भी जो है कौन से 10 चेप्टर ज्यादा में तो वह भी अपने को देखने को मिलेगा अच्छा पर्टिकुलर चेप्टर का पता लग जाएगा मालीजेगा आप टेस्ट दे रहे हो और उसमें देखा कि 13 चेप्टर के क्योस्थान सोड़े ज्यादा आ रहे हैं पिछली सालों में तो इतने अनुमान आपको लगेंगे अच्छा दूसरी चीज़ 2023 के मालनों क्योस्थान आए हुए 2022 में है 2021 में है एकदम नए क्योस्थान कैसे आ रहे हैं पर्टिक करने की काबिल हूँ तो यह सारे आइडिया आपको यहां से आ जाएंगे ठीक है लेवल कितना आता है एक्जाम का वो सारी चीज़े इसके बाद में देखो यह सारा हो जाएगा यहां पर एक महिने के पस्चात अगर आप यह पूरा महिना आप आराम से देते हो तो मोटे त परकार से मैं सुसरूत की बात करूँगा सुसरूत चरक की अप एक सा थोड़ी सी मैं कम क्योशन आते हैं जहां चरक से 35-40 क्योशन आते हैं वही मैं सुसरूत की बात करूँगा तो इसमें 22 से लेके 25-27 तक क्योशन आते हैं हाना 22 से 26 तक क्योशन जो वो सुसरूत में ग्रूप बन गए न सुतरिस्तान के उस ग्रूप में से पिछली सालों में कितने क्यों सनाई है बाकाइदा आपको मेंशन करके देंगे कि यह 2020 का यह 2022 का यह इस परकार से ठीक यह बात हो गई इसके बाद में देखो इसके बाद में बात करते हैं आगे अपन चलते हैं कि सब्जेक्ट है यह पढ़ लीजिए आपका बेड़ा पा रहे है कुछ करना ही नहीं है बाके जोट दीजिए मोर्डन देखिए ऐसे क्यों सनाते मोर्डन में अगर आपको आ रहे हैं आपकी ग्यार विबारी के एंसे अर्टी बेस्ट क्यों सनाया तो आप कर देंगे आपने क्यों सन उठायते है गाईनी कहीं से भीक्यों सन लो जब आपको लगता है कि हमाने 517 शबजेक्ट अच्छ अच्छे से पढ़ लिये हैं इनके मनें टेस्ट भी दे लिये हैं और वह दिखने बी गलत हो रहे हैं उनका व्य आकलं कीजिए गा बहुत बार ऐसा होता है कि मान लीजेगा चार option है एक दो तीन और चार अपन इन दो में confused हैं तो कहते हैं चलो लगा देते हैं ये वाला लगा देते हैं टेस सीरी जी तो है तो अपन ये वाल लगा दिया लेकिन अपन confident नहीं है इसके लिए लगा दिया आपको इसके number मिल सब्सक्राइब आपको देखना है आपके गलत कौन से हो रहे हैं गलत क्यों हो रहा है क्या मेरे को बिलकुल भी नहीं सिर्फ हुई है जो आपको नहीं आ रहा है कितना confident हो जिस question का answer आपको आ रहा है क्या उस particular question की book में image बन रही है आपके दिमाग में जहां पे book में लिखा ह नहीं बन पार आप कितना percent sure रहते हो एक answer के पड़ती यह सारी चीज़े आपको analyze करनी है उसके अंदर ऐसा नहीं है कि सिप्टिक लगा के बैठ गरनी बाइसा बैसे कामें नहीं चलेगा चलो बात करते हैं phase 1 की अपन बात करें कि कौन-कौन से subject इसमें include हो रहे हैं सबसे पह यह दो मैंने उठा लिए इनमें जो कितने कितने के उसन आये हैं यह सारे है मैंने मेरे पास listing है इनकी मतलब reference wise भी पता है कौन से कहां से आयो है हना तो यह है इसी परकार से लगबग यही ratio जो है न वह आगे रहता है तो तीन grouping होती है चरक समिता सूसरु समिता और अपना अ क्योशन तो सारी है लेकिन मैं कहा रहा हूँ basically जो है सुत्रिस्थान जो है वह ज्यादा important है दूसरा अस्टांग संग्रह के भी क्योशन आती लेकिन फिर भी अपना अस्टांग रिदे पढ़ लेंग सफिचेंट है अस्टांग संग्रह का एक आद आ जाता है तो ठीक है बा 21 में 32 क्योशन आए हुए है इसका आपको सिर्फ इतना इसते का मतलब समझ लेना है कि जो चरक के क्योशन आते हैं वो आते हैं 32 से लेकि 41 के बीच में आपको ये रेशियो समझना इसका हना एक्जाम में कम से कम 30 32 तो आएंगे आएंगे और ज्यादा ज्यादा 40 42 भी मिल सकत तो जैसे चरक में कम होंगे किसी दूसरी साइड में बढ़ जाएंगे कहां पर बढ़ते हैं उनकी बात अपन करेंगे दूसरा कहा कि सूसरूत की बात करें तो सूसरूत में देखो लगबग एवरेजी रहता है कि 2020 में 25 आए 21 में 22 आए इसका मलब सूसरूत जो है ज्यादा फ्लेक्ट नहीं गरता वो 22 से लेके 26 के बीच में रहता है ठीक है एक रेशी हो गया 22 से 27 के उसन आएगे और वहीं बात करें अस्टांग की तो अपने का भी चरक के यहां पर 41 थे तो अस्टांग के 9 है और वहीं अगर बात करें चरक के 32 अस्टांग में यहां पर 2 बढ़ से और अभी अगली सब्जेक्ट में बढ़ेंगे तो का कि भी दो बढ़ें तो 11 हो गया इदर अपन मोटे तोर पर निकालें तो लगभग अपने निकलेंगे 75 लगभग क्योशन बनेंगे तो मैं कह रहा हूं कि भई 120 क्योशन थे और 120 में से 75 तो चरक सूसुरूद और अस् पहले वह शुक्स्टी फाईव तो मैं कह रहे हूं कि 65 से लेके 75 ता क्योशन तो किस में से जा रहे हैं चरक में से, सूशुरूद में से और अस्टांग में से चरक शूसुरूद वागभवत अपने हैं इन्वे से अपने पास में 65 to 75 क्योशन मिल रहे हैं और 120 के 50% होते हैं 60 लेकिन यहां पे मिल रहे हैं more than 60 अना तो 65 हो गया तो थोड़ा आपन ज्यादा कह सकते हैं मतलब बाउन पिच्पन पर्थी सथ तक जो है वो आपको चरक सूसरूत और वागवटी दे रहे हैं अभी ये भी बात करेंगे एक्जाम के लिए कितना चीह होगा ठीक है तो अपने का कि भी आधे से ज्यादा क्योशन अपने चरक से सूसरूत और वागवट से आते हैं ठीक है थोड़ी बहुत काउंटिंग की भी मिस्टेक हो जाती है कुछ लोग अस्टांग के इधर गिन लेते हैं चरक और अस्टांग के बहुत सारे ऐसी क्योशन होते हैं जो सेम यांसर होते हैं तो वो थोड़े इधर उधर गिन ले जाते हैं चलिएगा अभी अगली बात कर लेते हैं तो अपने का चरक है सूसरूत वागवट और है कुछ सब्जेक्ट जिनके और जैसे अपने जिनका नंबर चरक सूसरूत और वागभट के बाद में आता है ठीक है दो बाते होगी अपने का द्रव्य गुन के जनरली चयार आते हैं इसमें थोड़ा भाव परकास भी एपन जोड़ लेते हैं इसी में आ जाता हो वो भी द्रव्य के बारे में पढ़ते हैं तो कह देते वाव परकास भी लगभग इसमें आ गया बागी देखो 2020 में चयार के उसन आए 2021 में साथ आए तो 2021 में चरक के कम होई तो यहां पे साथ हो गए थोड़े बढ़ गये कास्थेप की तीन आए 2020 में 2021 में पांच आए रसास्था के पांच यहां पे नो है है अना तो कहने का विदर आपने कहा था 65, ठीक है, कहने का मतलब अब इसमें और अगर जोड़ें, तो यह जो बनेगा 2020 वाला, इसका टोटल बनेगा आपका 89 क्योशन, और 2021 का बनेगा 87 क्योशन, यही बात मने स्टार्टिंग में कही थी, कि 75% जो स्लिबस है, वो कौन कवर कर रहा है, वो अपन फेज 1 कवर कर लेगा, तो आप जब 2 महीने बाद में टेस्ट दिये, आपने regular टेस्ट दे रहे हो, यह मेंटर नहीं करता है, कि आपने कितना पढ़ा है, कितना नहीं पढ़ा है, डजन्ट मेंटर, मैं सिर्फ इतना कह रहा हूँ कि आपका 8 तारिक को मानलो, आपने 8 अपरे लीजिए, और 8 का जो बचा हुआ समय टेस्ट देने के बाद में, उसमें 2-14 गंटे पढ़ लीजिए, मतलब आपके पास में अगर आप दिन का अभी अंत समय है, और आपको अगर आवसेकता है, स्लेक्शन की, तो मेरा इमानना है कि आप 12 गंटा निकाल सकते हूँ, तो मैं तीस से तीस गंटे में आपको करना क्या है, वहीं दस चेप्टर पढ़ने हैं, अगर मैं चरक की बात कर रहा हूँ, सुसरूत में थोड़े चेप्टर छोटे हैं, तो थोड़े ज्यादा चेप्टर उसमें included है, लेकिन मैं कहा रहा हूँ, एक तीन घंटा आपको मिल रहा है जबकि इसमें छोटे चेप्टर भी रहेंगे, ठीक है, हाना, तो मैं कहा रहा हूँ, पच्चिस से तीस घंटा तीन दिन में निकालना अंत समय में कोई बड़ी बात है, बिल्कुल भी नहीं है, तो मैंने कहा है, कि दोजार बीस में मैंने कहा है, टोटल कितना रहा है, 89 क्य यहाँ पर बन रहे हैं, और इसके अगर आप 2021 के गुन होगे, तो 87 क्योशन, तो क्या मैं कह दूँ कि इनका 20 का ले लेते हैं, मतलब 2020 में 89, 87 लगभग इतनी रहते हैं, 85 से प्लस क्योशन जो हैं, वो फेजवन में अपन जितना कवर कर रहे हैं, उसका आता है, तो मैं ले ल सुरू तो रस्टांग के हैं, कितने क्या क्योशन आ रहे हैं, इसी परकार से जो द्रव्यकुन कास्यव रसास्त्रों सारंग दर, इस में से कितने क्या क्योशन आ रहे हैं, तो अपने रिजल्टेंट निकाल ले हैं, इनके जो है, वो 88 क्योशन आ रहे हैं, कितने आ रहे हैं 88 कर लिए 480 मैंने का 352 नंबर हो जाएंगे 88 को 4 से गुना करेंगे तो 300 बावन नंबर का मामला हो जाएगा आपका फेज वन में जिस दिन आप 4 जून को बाहर निकलोगे अभी एक्जाम डेट नहीं है मनला जून के बाद में परिक्षा तो ठीक तो मैं कहा रहा हूं कि चार जून को आप भाहर निकले हो आपके पास में समय है फिर भी आपने 352 नंबर का मेटेरियल पढ़ लिया मैं यह नहीं कहा रहा है कि आपके 352 नंबर तक का सामान पढ़ लिया 480 में से तो क्या मैं कहा दू 302 बटे 480 गुना सो 73 पर्षेंट 73 पॉंट भी 33 आएगा कुछ ठीक है तो 73 पर्तिसत जो है स्लेबस आपने कर लिया है अब देखो अब बात करते हैं कितना यह लगबग बनता 62 टोटल का ऐसे कुछ बनता है तो अभी देखो बात करते हैं अप मा αν लीजेगा आपको अब कितने चीलिये उनकी बात करते हैं कि मैं कह रहा हूँ कि मान लीजेगा अन्रिजरॉर्ड की बात अपन कर लेते हैं जो यू आर वाले आते हैं ति फिर अपने केटेगरी कि साबसे अपन rocks &ản कर लेंगे कारें कि मैं सबसे पहले Entry-level college कॉछ ऐसे व लेवल कोलेज के लिए और एंट्री लेवल ब्रांच के लिए मतलब बस काम चलाओ ब्रांच मिल जाए काम चलाओ कोलेज मिल जाए हमें कोई ज्यादा इच्छे नहीं है 260 नंबर अगर आप क्या आजाते हैं तो उस दिन आप मान के जलिए कि आप काउंसलिंग कराने लाइक हो और किसी भी काउंसलिंग में आपका नंबर संभावित है यह तो हो गई अपन मेंओ दूसरी चीज आती है प्रिस्टीजिस कोलेज के लिए थोड़ी सी अच्छी इस और अच्छी घासी ब्रांच भी कर्मा हो गया ठीक है सर्जरी में थोड़ा से ओर ऊपर जाना पड़ता है लेकिन ठीक ठाक सी मतलब एक अच्छी बरांच है और अच्छी कोलेज है बताने में अच्छा लगेगा भविस से भी अच्छा से सुने रहेगा उसमें तो मैंने का भी तीन सो नंबर या फिर तीन सो से प्लस तो य अपने कितने मेटेरील तायार किया फेस वन में है मैंने का है अपने तीन सो बावन नंबर का मैटेरेल बढ़ा है और तीन सो बावन में से अपने को अपने 300 नमबर ला सकते हो लेकिन नहीं अब कहेंगे कि देखो यहां से गलत भी होंगे सही बात है पूरे चरक के सही थोड़ी हो जाएंगे पूरे सुसरूत के सही नहीं होंगे बहुत सारे गलत होंगे बहुत ही ज्यादा गलत होंगे ठीक है है हो भी रहे होंगे काफी लोगों के लेकिन अभी भी टेस्टों में एक विद्यार्थी हैं, उनके 284 नमबर आए हैं, मतलब 284 माक से 352 में से, वही एक परकार से 352 का ही तो वही आ है, तो कहरा वही 284 नमबर तो आए हैं, यहां से भी आ रहे हैं, आप 480 में से रहें, लेकिन पोर्षन कौन सा, एक्जामी से पोर फिर गलत होगे अपने, चाहिक है, तो बात करते हैं अभी ए एक चीज कर ली आपने phase-1 जो कहाँ है तो phase-1 में इतनी बात कर सकते हैं कि अपन entry-level या फिर prestigious colleges तक की भी बाते हैं अब देहों अब आपन phase-2 पर phase-1 की बाते हो गई और phase-1 में अपन समझा कि अपन 352 नंबर का मेटेरियल जो है 480 में से अपन प्रिपेर कर रहे हैं अब बचाओ मामला यहां से आता है जैसे modern subjects है modern subject में बहुत सारे आते हैं सब में से एक क्योसन उड़ जाता है अब बहुत लंबा चोड़ा पीडिया है modern की बात करूँ और उसमें से एक क्योसन निकल के आएगा अब वह पता चला आपने बहुत मेहनत की नोट सी बहुत ज़्यादा पढ़ डाले आपने लेकिन फिर भी उसमें से कोई एक भी नहीं हो सकता है संभावित है और कभी कभी आपने कुछ भी नहीं पढ़ा वहां से आपका सही हो गया ऐसे क्योसन आएंगे सभी में ठीक है तो का कि 14 क्योसन आते हैं लगभग इदर 15 आ रहते हैं 14 से 15 होते हैं ठीक है तो अपने का 88 अपने कर लिये हैं चैसे 10 क्योसन आपको जीके के मिलेंगे उसमें आज कल देश दुनिया में क्या चल रहा है इधर का पूछ लेंगे आई उससे संबंजित क्या कुछ चल रहा है बीच क्योसन बचे बीच में से आपको यह लगभग अपन करें कि बही 13 14 क्योसन आपको मोडन के मिल जाएंगे ठीक है अब बचे हुए दो तीन आपको प्रडाप विग्यान के मिलेंगे एक दो आपको संस्कृत का मिलेगा एक दो आपको और इदर उदर से मतलब चोट चोटी सही था उसे एक एक क्योसन कहीं कहीं से उठाते रहती योग रतनागर से एक मिल जाएगा ऐसे करकर एक एक 252 था उसमें से modern का भी एक बहुत बड़ा हिस्सा हो जाते है ठीक है लगभग 100 नंबर 96 हो जाते है अना तो लगभग 100 नंबर जो है वो 56 नंबर हो गया ठीक है या फिर 60 कह सकते है पंद्राग ठीक है तो यह जो modern का 50 से 60 नंबर तो लगभग जो इतना मामला जो है यहां से निकल के आता है ठीक है और यह जो मामला बचा यह बचा कितना 73 परतिसत यहां पर आ गया था लेकिन 75 अपरोफ मान के चलू उदर तो 25 प ठीक है तो इनको जो अगर बाद में अपने पास में समय मिले तो उसमें क्या करेंगे अपन फूल स्लेबस पढ़ेंगे और फूल स्लेबस के साथ साथ में क्या देखेंगे इस 25 परशेंट जो अपना स्लेबस है इसको भी देखेंगे लेकिन इस 25 परशेंट को कब देखना ह जब आपका 55% पूरा हो जाए अब आप बैठके रो रहे हो सर मेरा मोडन नहीं हुआ अरे तो भाई 50 नंबर का छोड़ दे इसकी बजाए इतना एफ़र्ट तु चरक और सूसूरत में डालेगा ना तो इधर के क्योशन सही नहीं हो पाएंगे उतने ज्यादा उधर ही सही हो तो मोडन के लिए जो भी बच्चे रो रहे हो रोना बंदकर दीजी उसी परकार GK है अब GK में से कोई लपेटे में आ जाये तो हो जाता है नहीं हो तो नहीं हो अब यह ऐसे चीजें हैं जो की अपन इस्थिर नहीं है ऐस्थिर कह सकते हैं इन पर अपन पक्का नहीं कह सक से इनको पड़ा जा सकता है इसके बाद में देखिएगा अब बात कर लेते हैं कैसे क्या करना है कोई कोई ऐसे छात्र भी होंगे जिन्हों है जोंने नहीं कर शकते में और 859 अपको 100 सो दिन की वेलिटी मिलेगी 100 देज ठीक है आफरी सो दिन की बात अपन करें ऐसा होता है कि अगले सो दिन में एक्जाम नहीं हो पाती है तो हम आपको अक्स्टेंट कर देंगो उसके लिए परिशान नहीं हो दूसरी चीज है कुछ है भी सर हमने तो पढ़ा ही नहीं है तो क्य चीज है लिए ईसके लिए भी स्के लिए रिकोड़ेड लेक्ट्र जो है वह 3,000 रुपे में रहते हैं हमारे 100 दिन की वेलिटी इसमें भी रहेगी ठीक है 3,000 रुपे सो दिन की वेलिटी मिलेगी और साथी साथ महां कहूं अगर इसके साथ टेस्सिरी बात जीए तो सिर्फ इसके बाद में कुछ ऐसे विद्यार्थी भी होंगे सर फुल्स लेबर समय तो पूरा कोर्स ही चीए तो बई दोजार पच्चिस के लिए कोर्स भी अविलेबल हैं तो इनके लिए जो हो 12999 की जाएगी आपको 36 महीने की वेल्डिटीस में मिलेगी तो यहां तक रूके हुए भी हो अब इतना सुना है तो आप जो अगर यहां तक यहां तक सुनके अगर कोई वैच जोइन करता है इन दोनों में से तो उनको जो है कोड लगा देना है मुझे वोट्सप पे भेज़ दोगे ATS 01 अंत तक सुना ATS का मतलब है अंत तक सुना यहां तक सुना सेम रखा आपने तो 01 मतलब आप अगर यह पहले वाला कोर्स लेते हो पहले नमबर का तो आपको 200 रुपे का डिसकाउंट मिलेगा सिर्फ इसलिए कि आपने यहां तक सु ठीक है इसके लाव मान लिजेगा आप टेस्सिरीज ले रहे हो ठीक है टेस्सिरीज आपने जोइन की लेकिन जो अभी पहली बार इंटर्ण के साथ दे रहे हो ऐसे विद्यार्थियों फ्रेसर से हैं उनकी इतनी अच्छी तैयर ही नहीं है और अगर आप वह कंटिन्यू भ है उनको जो है अगले कोर्स में आपको पंदरा सो रुपे का जो है वो डिसकाउंट आपको मिलेगा ठीक है तो यह सारी चीजे हैं और कोई भी जानकारिशा हो तो आप मुझे और सपे मेसेज कर सकते हो ठीक चलेगा बहुत बहुत धन्यवाद हना और पढ़ते रही है अग लिकिन मेहनत करोगे और बहुत ज्यादा एफर्ट्स वाला काम नहीं है आज के दिन आप बैठे हो तो आप 30,000 के वेखती हो यहां यह वीडियो कोई भी बंदा सुन रहा है तो वो 30,000 रुपे का वेखती है मतलब महिने का उसको 30,000 रुपे तो कोई भी दे देगा यह वो कॉम्पिटीशन नहीं है जो आप नीट की तैयारी किया करते थे वो नहीं है भई तो इसमें आप बहुत सेमित रूप से तैयारी कर सकते हो अच्छा इसमें टाइम भी आपके पास में बड़ा रहता है आप आराम से तैयारी कर सकते हो तो यह सारी चीज़े है किसी भी परक ठीक है चलिएगा बहुत बहुत धन्यवाद ओके